ਤਾਂ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਹੁਣ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਸਮੱਸਿਆ ਤੋਂ ਪਾਰ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਕਨੀਕ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਰਿਜ਼ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਹੈੱਡ ਨੇ ਮੈਪਲਸ ਦੇ, ਉਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸੈਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮਚਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਪਲਸ ਮੈਪ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਸਰ, ਮੈਪਲਸ ਮੈਪ ਹੈ ਕਿਆ?
जी, पहले मैं Mappls ऐप के बारे में बताता हूँ। ये एक स्वदेशी नेविगेशन ऐप है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन, जिससे कि आप नेविगेशन एक्सपीरियंस आपका बेटर तरह से आप अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच सकते हैं। जब मैंने कहा कि बेटर तरह से वो कैसे, मैं वो एक्सप्लेन करता हूं आपको। इसमें कुछ यूनिक फीचर्स हैं, इसमें कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि आपका नेविगेशन एक्सपीरियंस को बहुत बेहतर करेगा।
गूगल से हटके हैं फीचर्स ये?
जी हाँ, ये ऐसे फीचर्स हैं जो कि बहुत यूनिक है और इंडिया स्पेसिफिक है। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि जैसे यहाँ से अमृतसर में मैं हूँ इस वक्त और मुझे दिल्ली जाना है, तो यहाँ से दिल्ली तक में ऑलमोस्ट लाइक सौ के करीब फ्लाईओवर्स आएंगे। अब काफ़ी बार क्या होता है एक्सीडेंट्स की लोगों को ब्रेक लगाते हैं जब वो फ्लाईओवर आता है, क्योंकि नेविगेशन जो है अभी वो शो कर रहा होता है एरो। अब एरो ये क्लियर नहीं होता कि फ्लाईओवर के ऊपर से जाना है कि नीचे से जाना है। ये जो नेविगेशन ऐप है ये आपको क्लियरली बताएगा, ये एक फ़ोटो आ जाएगी फ्लाईओवर की जो कि आपको ये बताएगी कि आपको फ्लाईओवर के ऊपर से जाना है या नीचे से जाना है। सेकंड, काफ़ी बार शार्प राइट शार्प लेफ्ट होता है। अब उसमें लोगों को कंफ्यूजन होती है और लोग काफ़ी बार रॉन्ग टर्न लेते हैं और उसके बाद वापस आते हैं, जो कि एक्सीडेंट का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है।
एक्सीडेंट का खतरा ज़्यादा रहता है उसमें।
उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा ताकि आपका जो नेविगेशन एक्सपीरियंस है वो जंक्शन आने से पहले या वो फ्लाईओवर आने से पहले ही आपको पता होगा कि मुझे ऊपर से जाना है, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। ये एक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इसमें फीचर्स हैं, जैसे स्पीड कैमरा अलर्ट। बहुत सारे speed cameras already Ministry of Road and Transport ने लगा रखे हैं। हम वो अलर्ट देंगे लोगों को कि आगे स्पीड कैमरा है, आप अपना व्हीकल जो है स्पीड स्लो कर लीजिए। फिर हमने इसमें एक एप्लीकेशन में ओवर स्पीडिंग अलर्ट डाला है। फॉर एग्जांपल, रोड की स्पीड लिमिट नेशनल हाईवे की हंड्रेड है और मैं गाड़ी चला रहा हूँ वन ट्वेंटी पे, तो ये जो नेविगेशन है अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ तो ये मुझे अलर्ट देगा कि मैं speed limit of the road hundred है और मैं एक सौ बीस पे ड्राइव कर रहा हूँ, तो मुझे अपनी गाड़ी जो है स्लो डाउन करनी चाहिए। इसके अलावा स्पीड ब्रेकर अलर्ट, काफ़ी बार जब आप अनफेमिलियर रोड के पे जा रहे होते हैं तो और अचानक से स्पीड ब्रेकर आ जाता है, तो हमें स्पीड आ, हमें आ, स्पीड ब्रेकर पे गाड़ी को अचानक से स्लो डाउन करना होता है, जिसके वजह से भी एक्सीडेंट होने के खतरे रहते हैं। तो इस एप्लीकेशन में आपको स्पीड ब्रेकर अलर्ट मिलेगा, मतलब वो स्पीड ब्रेकर आने से पहले आपको एक वॉइस अलर्ट आएगा प्लस विजुअल अलर्ट आएगा कि आप अपना व्हीकल जो है स्लो डाउन करें।
इसके अलावा हमने punjab police के साथ टाई अप जो हमने एमओयू साइन किया है, उसमें हमने एक्सीडेंट प्रोन एरियाज, जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे पंजाब में गौशालाज हैं जिसके वजह से अचानक से गाय रोड पे आ जाती है और एक्सीडेंट होता है। तो punjab police ने ऑलरेडी उसका एक डेटा रिसर्च करके बना रखा, आइडेंटिफाई कर रखा है कि कौन-कौन से ऐसे स्पॉट है जिसमें ये इंसिडेंट्स एक से ज़्यादा बार हो चुका है। हमने वो इंफॉर्मेशन ऑलरेडी मैपल्स में इनकॉर्पोरेट कर दिया है। इससे फ़ायदा ये होगा एंड यूज़र जो कि पंजाब में अभी एंटर किया और उसको आइडिया नहीं है कि आगे गौशाला है, तो वो मुझे अलर्ट मिलेगा और मैं मुझे ये सजेस्ट करेगा एप्लीकेशन कि मुझे अपनी गाड़ी जो है वो स्लो डाउन कर लेनी चाहिए।
अ, सर, ये जो ऐप है ये ऑफिशियल्स के लिए है, punjab police के ऑफिशियल्स के लिए है, कर्मचारियों के लिए है, या आम लोग भी इसका यूज़ कर सकते हैं?
सो, ये जो एप्लीकेशन है इसके ऑलरेडी 20 मिलियन प्लस यूज़र्स हैं। ये आम शहरी के लिए है, ये आम आदमी के लिए हमने बनाया है और जो हमने आज ट्रेनिंग की है तो ये इसको कोई भी डाउनलोड कर सकता है, आप, मैं, कोई भी, हर एक Indian can download it very easily कि अपने मोबाइल पे, चाहे उसका एंड्रॉयड हो, आईओएस हो या वेब पे, वो बहुत आरा-, आराम से इस एप्लीकेशन को अपने डाउनलोड कर सकता है। जो आज हमने टाई अप किया है, अ, जो हमने, अ, punjab police के साथ टाई अप किया है और आज हमारी ट्रेनिंग थी अमृतसर ट्रैफिक पुलिस के साथ, ताकि जो ट्रैफिक रिलेटेड इंफॉर्मेशन है जो अमृतसर में रियल टाइम बेसिस पे, फॉर एग्जांपल अगर कोई धरना हो रहा है यहाँ पे या कोई प्रोसेशन चल रहा है या कोई रोड बंद है, ये इंफॉर्मेशन वो रियल टाइम बेसिस पे हमें प्रोवाइड करें, हम उस चीज़ को मैपल्स के ऊपर डालेंगे और अगर कोई, अ, आदमी उस नेविगेशन को यूज़ कर रहा होगा तो उसको एक नोटिफिकेशन मिलेगा इन टर्म्स कि उसको मैप के ऊपर आ-, पता चलेगा कि आगे रोड बंद है और वो मुझे एप्लीकेशन जो है ऑल्टरनेट रूट से मेरे डेस्टिनेशन को पे पहुंचा देगा मुझे।
अ, कुछ ऐसे शरारती लोग भी होते हैं जो शरारत कर जाते हैं, जैसे जिसके पास यूज़र है कोई, मान लो उसके पोस्ट कर दी, वो जगह और कहीं की है, पोस्ट कहीं और कर दिया, तो इसकी ऑथेंटिकेशन कैसे जांची जाएगी?
जी। जी। हाँ, तो हमने क्या किया है कि एक तो हमने टाई अप किया है punjab police के साथ, जो punjab police हमें इंफॉर्मेशन देगी उसमें ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत नहीं होगी, वो लेयर हम हटा देंगे। बट अगर आम आदमी, जैसे मैं अगर कोई चीज़ मैपल्स के ऊपर डालता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल पेड़ गिर गया और मैंने ये चीज़ इंफॉर्मेशन मैपल्स के ऊपर डाली, तो हम पहले उसको वैलिडेट कराएंगे। हमारी फील्ड टीम होगी जो उस इंफॉर्मेशन को पहले वैलिडेट करेगी और उसके बाद ही हम यूज़र को अपडेट करेंगे। बाकी
वो फील्ड, फील्ड टीम जो है वो कितने समय तक अप्रोच कर पाएगी जहाँ पर ये पोस्ट डली हुई है?
सर, क्योंकि ये पैन इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ तो ये रियल टाइम तो नहीं होगा, कुछ घंटे लगेंगे इसमें।
हम्म, रियल टाइम।
अब वो घंटे हो सकता है दो घंटे भी हो सकते हैं और वो, आ, चार से छः घंटे भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि वो कहाँ पर इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कर रहा है।
तो उस बेसिस पे हम, बट हम उसको वैलिडेट करके ही हम आगे उसको मैप पे अपडेट करेंगे। कोई भी इंफॉर्मेशन हम अपडेट नहीं करेंगे जब तक वो वैलिडेट नहीं होती। सो बट इसी इसमें आज जो हमने ट्रेनिंग सेशन रखा है अमृतसर ट्रैफिक पुलिस के साथ, कि ये इन्फॉर्मेशन हमें अगर रियल टाइम, क्योंकि सबसे बेहतर और सबसे पहली इन्फॉर्मेशन मिलती है अमृतसर ट्रैफिक पुलिस को, उनसे बेहतर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं हो सकती। तो वो इन्फॉर्मेशन हमें देंगे, हम उस चीज़ को रियल टाइम बेसिस पे, हमने भी अपना कंट्रोल रूम बनाया है इस पर्पस के लिए दिल्ली में, और वो हम इंफॉर्मेशन को अपडेट करेंगे Mappls के ऊपर, ताकि यूज़र को ये इंफॉर्मेशन, एक्यूरेट इंफॉर्मेशन, सही इंफॉर्मेशन, रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिल सके और वो अपने डेस्टिनेशन जो बेस्ट पॉसिबल वे है वो वहाँ तक पहुँच सके बिना हैसल के।
सर, अ, मैं भी काम करता हूँ अपने फ़ायदे के लिए, आप भी काम करते हैं फ़ायदे के लिए, कंपनीज भी काम करती हैं फ़ायदे के लिए, इसमें Mappls का क्या फ़ायदा है?
जी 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 जी, ये जो ये जो इनिशिएटिव है, ये हमने एमओयू साइन किया है आ, punjab police के साथ। ये एमओयू इसलिए है ताकि सिचुएशन, ट्रैफिक सिचुएशन जो है वो बेटर कर सके हम punjab police के साथ। इसमें कोई आ, हमारा
पर मैन पावर लगेगी ना आपकी, टेक्निकल टीम भी होंगी उसमें, है ना, तो खर्चा भी आएगा इस चीज़ में, उ- उसके बारे में पूछ रहा हूँ, फिर इसमें आपका कंपनी का क्या फ़ायदा होगा?
जी सर, बिल्कुल। इसमें कंपनी का फ़ायदा अगर आप देखें तो डायरेक्टली कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट है हमारे तरफ से। हमारा ऑब्जेक्टिव जो है,
हम्म, जी जी
हमारा जो ऑब्जेक्टिव है ये एमओयू साइन करने का, वो अर्न करना नहीं है, क्योंकि हम 22 डिस्ट्रिक्ट जाएंगे और हर 22 डिस्ट्रिक्ट में हम जा कर के ट्रेन करेंगे ट्रैफिक पुलिस को, इसके बारे में अवेयरनेस करेंगे।
जी।
हो सकता है हम और नेक्स्ट लेवल पे जा कर के यूज़र के साथ भी इंगेज करें। तो ये हमारे लिए अर्निंग अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली नहीं है। आ, हम ये इसलिए कर रहे हैं ताकि जो ट्रैफिक सिचुएशन है, जो अर्निंग है कंपनी की, वो ये स्कीम नहीं है फॉर श्योर। ये हमने इसलिए किया है, इतना यस एग्जैक्टली, ये इसलिए हम ले रहे हैं ताकि लोग Mappls में क्या एडवांटेज है, क्यों मैं अगर फॉर एग्जांपल मैं X Y Z brand already का नेविगेशन मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑलरेडी, और मैं स्विच करूँ Mappls पे, मैं आप ही से कहूँ कि आप किसी और कंपनी का नेविगेशन ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं और मैं आपसे कहूँ कि आप Mappls यूज़ कीजिए, तो आप क्यों डाउनलोड करेंगे?
फिर इतना पेन क्यों ले रही है कंपनी? नो पेन नो गेन बोलते हैं ना। हम्म।
जब तक कोई इंफॉर्मेशन आपके पास, कोई ऐसी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन या कोई अपडेटेड इंफॉर्मेशन, न्यू इंफॉर्मेशन जब तक मैं आपको नहीं देता, आप शायद इसको यूज़ करना ना चाहें। तो हम ये बताना चाहते हैं क्योंकि हम इंडिया के स्वदेशी मैप हैं एंड we want कि हमारे जो सिटीज़न हैं उनको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन, बेस्ट इंफॉर्मेशन मिल सके। इससे हमें क्या एडवांटेज है? डेफिनेटली हर आदमी का एडवांटेज होता है, तो हम चाहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग Mappls को यूज़ करें। So that is what the benefit is. और लोग स्विच क्यों करेंगे? क्योंकि अगर उनको ये पता रहेगा कि ये इतनी सारी इन्फॉर्मेशन जो है ये इस ऐप पे अवेलेबल है, तो डेफिनेटली वो स्वदेशी ऐप यूज़ करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे as compare to a foreign. Ji.
Thank you sir, thank you. ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਅ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅ, ਤਕਨੀਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਾਣੀ ਬਣ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਸਮੇਂ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਟਰੈਫਿਕ ਜਾਮ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਅ, ਰੋਡ ਜਾਮ ਹੈ, ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਖੰਭਾ ਡਿੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਰੁੱਖ ਡਿੱਗਾ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਰੋਡ ਦਾ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਅੰਦਰ Mappls ਐਪ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਅ, ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਹ ਮੈਪਲ ਐਪ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਐਮ ਓ ਯੂ ਸਾਈਨ ਹੋਇਆ ਹੈ punjab police ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਅੰਦਰ ਇਸ ਐਪ ਦੇ ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਵਿਖਾਈ ਦੇਣਗੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਹੀ ਤੈਅ ਕਰੇਗਾ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਸੁਖਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਕੰਦਰ ਪਸਰੀਚਾ, Dainik Savera TV, Amritsar.